गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका आपके YouTube channel Hope and Learn में स्वागत है। और आज है 23 जून और आज के current affairs में हम लोग डिस्कस करेंगे World's Top Philanthropist, मतलब कि पिछले 100 सालों के अंदर जो सबसे बड़े परोपकारी इंसान रहे हैं, जो सबसे बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट रहे हैं, उनकी लिस्ट को देखेंगे। और इस लिस्ट को टॉप किसने किया है? jamsetji nusserwanji tata. जी हाँ, पूरी दुनिया भर में हुरून रिसर्च एंड ईडलगी फाउंडेशन की एक रिपोर्ट जारी हुई थी और इस रिपोर्ट के तहत jamsetji nusserwanji tata को पिछले 100 सालों में दुनिया भर का बेस्ट फिलैंथ्रोपिस्ट कहा गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स का ये आर्टिकल है। Jamsetji Tata, who is regarded as the father of Indian industry, donated dollar one zero two point four billion dollar top emerging as the top philanthropist of the century. तो यहाँ पे देख सकते हैं तकरीबन 10,200 करोड़ रुपीस इन्होंने डोनेट किया है और इसीलिए इनको बनाता है विश्व का सबसे बड़ा परोपकारी आदमी। So it is of immense pride कि हमारे भारत में ऐसे लोग हैं कि इस कदर से अपने भारत देश को फख्र से ऊंचा करते हैं। Jamsetji Nusserwanji Tata, who was the founder of Tata Group, has emerged as the topper of the list of EdelGive Philanthropist of Century. An estimated donation of dollar one zero two point four billion was in health and education sector. तो टोटल हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर में जो डोनेशन हुआ है वो है डॉलर एक सौ दो दशमलव चार billion US dollar. Total philanthropic value of Tata is made up of 66% of Tata Sons, which is estimated at dollar hundred billion. तो पूरा जो डोनेशन का वैल्यू है उसमें अकेला टाटा सन्स का डोनेशन जो है वो 66% है, which is equivalent to dollar hundred billion US dollar. Tata Group and its philanthropic activities are presently headed and overseen by Chairman Ratan Tata. तो tata group के जो भी फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटीज़ हैं इनको अभी हेड कौन कर रहे हैं? रतन टाटा। दो टाटा पूरे ग्रुप के अभी चेयरमैन का नाम क्या है? उनका नाम है एन चंद्रशेखरन। एन चंद्रशेखरन ये पहले टीसीएस के सीईओ थे और लेकिन अभी फिर से ये tata group के चेयरमैन बन गए N Chandrasekaran. Jamsetji Tata was the founder of Tata Iron and Steel Works Company, जिसको हम लोग टिस्को कहते हैं, which is situated in Jamshedpur, which is now known as Tata Steel. तो ये टाटा स्टील को पहले का, क्या कहा जाता था? टिस्को कहा जाता था, लेकिन अब ये कहलाता है टाटा स्टील। आगे देखते हैं। His endowments started as, as early as 1892 and he was popular for his ventures within cotton and pig iron industry. इनके शुरुआती दिनों में इन्होंने जो नेम और फेम कमाया वो कहाँ से कमाया? With cotton and pig iron industry. Though Jamsetji Tata died in 1994, Tata Steel operates across 26 countries and employs about 80,500 people. तो ये केवल टाटा स्टील की बात हो रही है और टाटा स्टील के अंदर जो कितने एम्प्लॉय हैं? 80,500 लोग हैं। ठीक है, अब पूरी लिस्ट को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। तो <clears throat> तो लिस्ट कितने लोगों की आई थी? 50 लोगों की। और जो रैंक वन पे थे वो थे Jamsetji टाटा। इनफैक्ट 50 में से दो इंडियन थे, रैंक वन पे थे Jamsetji टाटा और बारहवें नंबर पे थे विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेमजी। विप्रो के पूर्व चेयरमैन जो है अजीम प्रेमजी, ये बारहवें नंबर पे थे। माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स ये दूसरे नंबर पे हैं और उनकी जो वाइफ, एक्स वाइफ कह सकते हैं, क्योंकि पिछले महीने इन लोगों का तलाक हो गया, तो वो है बिल गेट्स और मेलिंडा गेट्स, ये जॉइंटली शेयर कर रहे हैं सेकंड पोजीशन को। तीसरे नंबर पे है हेनरी वेलकॉम, चौथे नंबर पे हॉवर्ड ह्यूगिस और पांचवें नंबर पे है Warren Buffett. Warren Buffett is the chairman of Berkshire Hathaway. अब चलिए हम लोग जो हायरार्की देख लेते हैं tata group के जो भी चेयरमैन बने हैं। Jamsetji nusserwanji tata ये चेयरमैन कब से कब तक थे? 1887 टू 1904। उसके बाद बने सी दोराबजी टाटा 1907 से लेकर के 1932 तक। उसके सर नवरोजी सकलतवाला 1932 से लेकर के 1938 तक। उसके बाद बने हमारे भारत रत्ना, मतलब कि पूरे भारत के अंदर जो सबसे पहले इंडस्ट्रियलिस्ट थे जिन्होंने भारत रत्ना को रिसीव किया था, जे आर डी टाटा 1938 से लेकर के 1991। फिर बने वेरी फेमस रतन टाटा 1991 टू 2012। उसके बाद बने साइरस मिस्त्री, बहुत कंट्रोवर्सी में आ गए थे, बाद में इनको अपनी चेयरमैन की जो पद थी वो छोड़नी पड़ी after the order given by the Supreme Court of India. ये बने थे 2012 से लेकर 2016 तक। और अभी हैं एन चंद्रशेखरन, ये पहले टीसीएस के चेयरमैन थे और 2017 के बाद से ही ये पहले नॉन पारसी चेयरमैन बने हैं रतन tata group के, इनका नाम है एन चंद्रशेखरन। तो होपफुली बहुत कम समय में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये सीरीज पसंद आए तो हमारे चैनल Hope and Learn को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। So thank you, have a nice day.